Bollywood डीवा kangana ranaut की इस साल रिलीज हुई film dhaakad बुरी तरह से बॉक्स ऑफिस पर पिटी। फिल्म के लिए चार करोड़ कमाना तक मुश्किल हुआ। kangana ranaut ने फिल्म में जबरदस्त एक्शन किया, लेकिन उनका ये एक्शन भी dhaakad को डूबने से नहीं बचा सका। अब Kangana ने dhaakad के फ्लॉप होने पर पहली बार रिएक्ट किया है। kangana ranaut ने अपनी इंस्टा स्टोरी पर एक कुछ स्क्रीनशॉट शेयर किए हैं। इसमें kangana ranaut को बॉक्स ऑफिस पर क्वीन ऑफ इंडिया का टैग दिया गया है। Kangana ने इस पोस्ट में लिखा, 2019 में मेरे पास मणिकर्णिका थी, 160 करोड़ की सुपरहिट फिल्म। 2020 कोविड का साल था। 2021 में मेरे करियर की सबसे बड़ी फिल्म रिलीज हुई थलाइवा, जो ओटीटी पर आई और इसे खूब सफलता मिली। रियलिटी शो लॉकअप का उदाहरण देते हुए Kangana ने लिखा, अपने खिलाफ मैं बहुत सारी नेगेटिविटी बनते हुए देखती हूँ, लेकिन 2022 लॉकअप की होस्टिंग के साथ ब्लॉकबस्टर साल रहा। ये साल अभी खत्म नहीं हुआ है, मुझे ढेर सारी उम्मीदें हैं। मालूम हो kangana ranaut ने इस साल रियलिटी शो लॉकअप के साथ बतौर होस्ट डेब्यू किया था। इस शो ने ओटीटी प्लेटफॉर्म पर कई रिकॉर्ड बनाए। ये शो ऑल्ट बालाजी का सबसे बड़ा शो साबित हुआ। बात करें Kangana की film dhaakad की तो ये सिनेमाघरों में 20 मई को रिलीज हुई थी। कार्तिक आर्यन की भूल भुलैया 2 के साथ इसका क्लैश हुआ था। बॉक्स ऑफिस की ये जंग भूल भुलैया 2 ने शानदार कमाई के साथ जीती। ये फिल्म अभी तक कमाई कर रही है। वहीं Kangana की मूवी एक हफ्ते से पहले ही सिमट गई थी। kangana ranaut की super flop film dhaakad के बुरी तरह पीटने पर लोगों ने खूब मजे लिए थे। kangana ranaut का मजाक भी उड़ाया था। उनकी flop film को लोगों ने सेलिब्रेट किया।